नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो MotorBerg और आज इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूँ Tata Tiago EV के बारे में। अभी Tata Tiago के रिलेटेड आपने ये टीजर देखा ही होगा। तो ये जो गाड़ी है ये सितंबर यानी कि इस महीने के अंदर ही रिलीज होने वाली है और इस गाड़ी के रिलेटेड कुछ नए अपडेट्स जो है इसके बारे में बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। pricing से लेकर इसके सारे स्पेसिफिकेशन के बारे में पूरा डिटेल में जान लेते हैं, तो जरूर से आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पर मैं शुरुआत करना चाहूँगा pricing से। अभी pricing ना सबसे ज़्यादा मैटर करती है क्योंकि जो भी लोग ईवी लेते हैं ना वो सबसे पहले प्राइस कॉन्शियस होते हैं, क्योंकि ईवी की जो रनिंग कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा सस्ती है compare to the petrol, but फिर भी जो ओवरऑल गाड़ी की प्राइस है ना वो काफ़ी एक्सपेंसिव है। जैसे कि फॉर एग्जांपल tigor EV और nexon ev काफ़ी एक्सपेंसिव है, लेकिन फिर भी Tiago EV one of the most affordable and one of the most reliable EV होने वाली है टाटा की तरफ से। अभी इसकी जो प्राइस होगी ना वो एक्सपेक्टेड है around ten to eleven lakh rupee ex showroom, लेकिन अगर टाटा थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग इसके अंदर करेगा तो इसकी जो प्राइस है वो दस लाख से नीचे भी आ सकती है, लेकिन ज़्यादा कम नहीं होने वाली, दस लाख के अराउंड ही आपको इसकी pricing देखने को मिलेगी। अभी बहुत सारे लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इसकी जो प्राइस होगी वो सात लाख होगी या फिर पाँच लाख होगी। ऐसे अगर आपकी एक्सपेक्टेशन है तो ये एक्सपेक्टेशन कभी भी सच नहीं होने वाले, because अभी करंटली जो लिथियम आयन बैटरी होती है ना, जो कि बेसिकली ईवीज में यूज़ होती है, उसकी प्राइस अलोन लगभग पहुंच जाती है four to five lakh rupees, और सब चीज़ें मिलाकर ओवरऑल जो कॉस्ट है ना वो काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाती है। तो यहाँ पर जो प्राइस है वो mostly ten to eleven lakh rupees ही होने वाली है। बाकी दोस्तों इस गाड़ी के अंदर आपको लगभग चार वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आपको एक्सी वेरिएंट मिलेगा जो कि इसका बेस वेरिएंट होगा, इसके अंदर काफ़ी लिमिटेड features होंगे। सेकेंड आपको एक्सटी वेरिएंट मिलेगा, थर्ड आपको एक्जेड वेरिएंट मिलेगा और एक्जेड प्लस वेरिएंट भी जो है वो भी ऑफर किया जाएगा with dual tone colour option. बाकी दोस्तों अगर मैं बात करूँ ओवरऑल लुक्स की, तो लुक वाइज आपको सामने से जो प्रोफाइल है इसका वो मोर और लेस tigor EV जैसे ही देखने को मिलेगी। आपको ओवरऑल थोड़ा सा जो ब्लू ट्रीटमेंट होता है जो कि बेसिकली टाटा के ईवीज में आपको मिलता है, वही चीज़ आपको इस गाड़ी के अंदर भी देखने को मिलेगी। साइड प्रोफाइल इसका नॉर्मल जो tiago पेट्रोल है ना वैसे आपको देखने को मिलेगी। इवन जो पीछे का प्रोफाइल है वो भी नॉर्मल tiago जैसी आपको देखने को मिलेगी। थोड़े बहुत आपको कॉस्मेटिक चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। बाकी इंटीरियर के लुक्स के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर भी इंटीरियर का लुक आपको कंप्लीट tigor EV जैसा देखने को मिलेगा। यहाँ पर भी आपको थोड़ा बहुत ब्लू फिनिश मिलेगा विद एम्बिएंट लाइटिंग। तो इंटीरियर वगैरह ना काफ़ी नॉर्मल सा होने वाला है। अभी जो मेजर डिफरेंस होने वाला है वो है इलेक्ट्रॉनिक्स को लेकर। तो इस गाड़ी के अंदर ना आपको जिप्ट्रॉन वाली टेक्नोलॉजी मिल जाती है, और अगर मैं बात करूँ पावर ट्रेन की तो इसमें जो मोटर है वो प्रोड्यूस करता है अराउंड 74 bhp of power, और इसका जो पीक टॉर्क है वो है अराउंड 170 एनएम का, मतलब काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम टॉर्क इस गाड़ी के अंदर आपको मिल जाता है। लेकिन ये जो टॉर्क है ना वो आपको केवल स्पोर्ट्स मोड के अंदर फील होगा। अगर आप इको मोड के अंदर इस गाड़ी को चलाएंगे तो काफ़ी लिमिटेड आपको पावर एंड टॉर्क फील होता है, लेकिन फिर भी अगर आपको रेंज अच्छी चाहिए तो आपको इको मोड के अंदर ही चलानी पड़ेगी। बाकी इसके अंदर आपको 120 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड देखने को मिल जाती है, और बाकी मोड चेंज करने के लिए आपको एक छोटा सा नॉब भी दिया जाएगा जैसे कि आपको tigor EV के अंदर मिल जाती है।
अगर मैं बात करूँ बैटरी की तो इस गाड़ी के अंदर ना आपको tigor EV से भी थोड़ी सी कम बैटरी कैपेसिटी मिलेगी, जो कि होने वाली है 25 किलोवाट की बैटरी। तो इसमें आपको लगभग 300 किलोमीटर तक की रेंज मिल सकती है, क्योंकि ऑब्वियसली tigor EV से इसकी वेट जो है वो थोड़ी सी कम होगी और डायमेंशन में भी आपको थोड़ी सी छोटी मिलेगी। तो 300 की रेंज क्लेम्ड होगी, लेकिन रियल लाइफ में अगर आप एसी डालकर लगभग चार या पाँच लोगों के साथ जाते हो तब आपको लगभग 200 किलोमीटर की रेंज मिलेगी। लेकिन एसी के साथ अगर ड्राइवर और को पैसेंजर के साथ अगर आप गाड़ी चलाते हो तो आपको लगभग 250 किलोमीटर के आसपास भी रेंज मिल सकती है। तो रेंज वगैरह जो है वो आपके ड्राइविंग स्टाइल पर डिपेंड करता है और जो रोड के कंडीशंस है उस पर भी काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है। बाकी अगर मैं बात करूँ चार्जिंग के बारे में तो इस गाड़ी को आप घर पर भी चार्ज कर सकते हो। नॉर्मल जो चार्जिंग है वो जीरो टू एटी लगभग आठ से नौ घंटे लेता है। फाइव एम्प का जो सॉकेट है उससे आप आराम से चार्ज कर सकते हो। फास्ट चार्जिंग का भी आपको सपोर्ट मिलेगा, जिससे जीरो टू एटी परसेंटेज जो है वो केवल हंड्रेड एंड टेन मिनट्स में हो जाती है। दो घंटे से भी कम समय में इतनी चार्ज हो जाती है। लेकिन वो ऑप्शन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ेगा, तो इमरजेंसी के टाइम पर आप उसको यूज़ कर सकते हो। बाकी अगर मैं बात करूँ features के बारे में तो यहाँ पर जो सारे features होंगे ना वो आपको नॉर्मली जो tigor EV में मिलते हैं वही सारे features मिलेंगे। जैसे कि हरमन वाला आपको म्यूजिक सिस्टम मिलेगा, जिसके अंदर आपको Android Auto as well as Apple CarPlay वाली टेक्नोलॉजी मिलेगी। साथ में आपको electronically adjustable and foldable ORVMs मिलेंगे। अभी अगर मैं बात करूँ एसी की तो इसके अंदर आपको क्लाइमेट कंट्रोल एसीज मिलेगी। पीछे के साइड में भी आपको एक एसी वेंट मिलेगा और कंप्लीट एलईडी सेटअप के साथ इसके आपको head lamps as well as tail lamps भी मिलेंगे। तो ऐसे ही कुछ नॉर्मल जो features है वो इस गाड़ी के अंदर इंक्लूड किए जाएंगे। बाकी दोस्तों सेफ्टी के हिसाब से भी यहाँ पर कोई शक नहीं है, क्योंकि ये जो गाड़ी है ना वो नॉर्मल tiago का जो पेट्रोल वेरिएंट है उसी के प्लेटफॉर्म पर बनाई जाएगी। तो सेफ्टी features तो आपको डेफिनेटली बहुत सारे मिल जाते हैं, जैसे कि दो airbags, ABS, EBD, seat belt with pre tensioner and load limiter, reverse parking camera, reverse parking sensor, child ISOFIX mounts, hill assist, hill hold assist, ऐसे ही काफ़ी सारे features आपको मिल जाते हैं। और tiago की क्रैश टेस्ट भी हो चुकी है, लगभग फोर स्टार की रेटिंग इसको मिली थी। तो ओवरऑल सेफ्टी के हिसाब से मैं कहूँगा ये गाड़ी दोस्तों one of the safest option आपके लिए रहेगा इस बजट के अंदर। बाकी दोस्तों launch date के बारे में जैसा कि मैंने बताया कि इस मंथ के एंड के अंदर जो है ये गाड़ी लॉन्च हो जाएगी और एक्सपेक्टेड जो डेट है वो है 28 सितंबर को। तब जो है टाटा ऑफिशियली इस गाड़ी को लॉन्च करेगा और हमें एक्चुअल में जो इसकी प्राइस है और जो बाकी features है इसके बारे में पता चल जाएंगे। तो ये था सब कुछ जो कि मैं आपको बताना चाहता था न्यू Tata Tiago EV के रिलेटेड। अगर आपकी वीडियो पसंद आए तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और अगर कोई tiago EV लेने के बारे में सोच रहा है तो उसके साथ इस वीडियो को जरूर से आप लोग शेयर कीजिएगा। तो इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के अंदर।